हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel is my investment में। Privatization की खबरें फिर से तेज होने लगी हैं। जैसे ही कोविड की सेकेंड वेव स्टेबलाइज हो रही है, फिर से जो है Privatization की खबरों में तेजी आने लगी है। आज कुछ मीडिया हाउस ने न्यूज़ चलाई है कि Indian Overseas Bank, Bank of India, Central Bank of India, ये तीनों बैंक आने वाले टाइम में सरकार जो है इनको प्राइवेटाइज करने के लिए कंसिडर कर सकती है। फ्रेंड्स, हमने अपने चैनल पे पिछले कुछ महीनों में पीएसयू बैंक्स को लेके काफ़ी वीडियो पोस्ट करी हैं। इवन bank of Maharashtra और IOB हमने नौ दस रुपये के लेवल पे आपको पहले रिकमेंड किया था। आज के इस वीडियो में हम ये तीन bank IOB, bank of India और सेंट्रल बैंक को रिव्यू करने जा रहे हैं कि फंडामेंटली अगर ये बैंक्स प्राइवेट होते हैं तो सबसे ज़्यादा मुनाफा आपको किस बैंक में बन सकता है, किस शेयर को आपको इस न्यूज़ के बेसिस पे खरीदना चाहिए। फ्रेंड्स, वैसे तो अभी जो न्यूज़ आज आई है उसमें इन तीन बैंक्स का नाम आया, पर इससे पहले UCO bank, bank of Maharashtra, Punjab and Sind bank, यानी कि वो सारे बैंक्स जो कि जो है लास्ट फेज में जो है मर्ज नहीं हुए थे, उनको Privatization की न्यूज़ लगातार आ रही है। हमने अपनी पिछली वीडियो में IOB, UCO, Punjab and Sind bank, bank of Maharashtra का पूरा फंडामेंटल्स आपके लिए रिव्यू किया था, जिसका लिंक हमने आपके लिए डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप उसको देख सकते हैं। इस वीडियो में हम तीन बैंक को रिव्यू कर रहे हैं, IOB, central bank of India और bank of India. सबसे पहले बात करते हैं IOB की। चौंतीस सौ ब्रांच का नेटवर्क है। फंडामेंटली ये सबसे वीक शेयर है अमंग द पीएसबीज, सबसे हाई एनपीएस हैं जो है बैंक के, काफ़ी लंबे समय से जो है पीसीए के अंदर है, पॉम करेक्टिव एक्शन के अंदर है। साढ़े तीन लाख करोड़ के आसपास का बिजनेस है और हाल फिलहाल में जो रन आया है इस बैंक में, आठ नौ रुपए का लो बना के वहां से जो चाल इसने Privatization की न्यूज़ पे पकड़ी है, सत्रह साढ़े सत्रह रुपए के आसपास का हाई बनाया है। पिचानवे परसेंट सरकार होल्ड करती है। फ्रेंड्स, IOB अगर प्राइवेट हो भी जाता है, सबसे बड़ा कैंडिडेट ये Privatization का है, वो इसलिए क्योंकि मैंने जो है फाइनेंस मिनिस्टर का इंटरव्यू देखा है जो बजट के बाद आया था, तो उन्होंने ये बोला था कि सरकार चाहे वो पीएसबीज हो या कोई पीएसयू हो, उनको प्राइवेटाइज करने में सबसे ज़्यादा इंटरेस्टेड है, जहां जितनी भी कैपिटल डालो उनके रिवाइव होने के चांसेस बहुत कम है। ऐसे में IOB उस पैरामीटर पर बहुत फिट बैठता है। पर फ्रेंड्स, ये बैंक ऑलरेडी बहुत एक्सपेंसिव हो चुका है।
बैलेंस शीट्स की क्वालिटी अभी भी बहुत ख़राब है और मुझे लगता है कि अगर ये प्राइवेट भी होता है तो भी यहाँ से सत्रह अठारह रुपये पे अगर कोई लेता है तो बहुत बड़ा मूव आने के चांसेस ना के बराबर है। दूसरा bank central bank of India, इस बैंक को लेके पिछले टाइम पे कोई बहुत ज़्यादा बज नहीं क्रिएट हुआ और कोई बड़ा मूव इसमें नहीं देखने को मिला था। छियालीस सौ ब्रांच का नेटवर्क है, दस हज़ार करोड़ के आसपास की आज के हिसाब से मार्केट कैपिटल है, दो ढाई करोड़ के आसपास एक ब्रांच की वैल्यूएशन बैठती है। सोलह पॉइंट तीन G G N P A, net N P A चार पॉइंट तिहत्तर परसेंट। बहुत बुरी हालत है, IOB के बराबर ही इसको मान सकते हो। बैलेंस शीट की क्वालिटी बहुत खराब है। छत्तीस रुपये बुक वैल्यू है, बुक वैल्यू के आधे पे ट्रेड कर रहा है, नाइन्टी परसेंट के आसपास यहाँ भी गवर्नमेंट होल्ड करती है। फ्रेंड्स, यहाँ पर central Bank of India एक बड़ा बैंक है, नेटवर्क बहुत बड़ा है और बहुत ज़्यादा भागा नहीं है। इसको अगर आप खरीदते हो तो IOB से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो जो है काफ़ी बेटर है। यहाँ पर अगर ये प्राइवेटाइज होता है तो एक बड़ा मूव इन लेवल से भी central Bank of India में देखने को मिल सकता है। तीसरा बैंक BANK of India, इन सारे बैंक्स में जो पिछले फेज में मर्ज नहीं हुए थे ये सबसे बड़ा बैंक है। पाँच हज़ार तिरासी लगभग इक्यावन सौ ब्रांचेस का नेटवर्क है, पच्चीस हज़ार करोड़ की मार्केट कैपिटल है। नेट एनपीए के लेवल पे सिर्फ ढाई परसेंट इसका नेट एनपीए, हालांकि जीएनपीए तेरह परसेंट के आसपास है। कोई बहुत स्ट्रांग बैलेंस शीट तो एसबीआई को मैं छोड़ दूं तो किसी भी पब्लिक सेक्टर बैंक की नहीं है, पर फिर भी कंडीशन बढ़िया है। एक सौ अड़तीस रुपये के आसपास की बुक वैल्यू है, सतहत्तर रुपये सीएमपी चल रहा है, साढ़े सात लाख करोड़ के आसपास का इसका नेट बिजनेस है। ये काफ़ी लार्ज साइज बैंक है, इसको प्राइवेटाइज होता है तो ये एक बहुत बड़ा री रेटिंग का कैंडिडेट है। फ्रेंड्स, होता क्या है कि और सारे बैंक दस बारह रुपए के थे तो उनमें एक बड़ा रन देखने को मिला है, BANK of India में इस तरह का रन हमें नहीं देखने को मिला है और कहीं ना कहीं पिछले privatization में इसका नाम बहुत ज़्यादा नहीं था। मेरे को लगता है फ्रेंड्स कि अगर कोई इस थीम पर बैट करता है तो वैसे हमारी favourite pick bank of Maharashtra हुआ करती थी, पर वो बहुत ज़्यादा चल चुका है और करेक्ट भी नहीं हुआ है, तो वो अब कहीं ना कहीं वैल्यूएशन हमें स्ट्रैच लगते हैं, तो उसमें तो पोजीशन बनाने का कोई मतलब नहीं है, रिस्क रिवॉर्ड फेवर में नहीं लग रहा है। सेम IOB की भी ये बात है, अगर इस थीम पे आप इन तीनों में से जो चार पांच बैंक्स हैं उनमें से कोई भी बैंक खरीदते हो तो bank of India would be the number one, followed by central bank of India. एक और जो है बैंक है पंजाब एंड सिंध बैंक, जिसकी बात कम होती है, उसकी भी बैलेंस शीट की कंडीशन बहुत ख़राब है और मेरे हिसाब से वो भी privatization का बहुत बड़ा कैंडिडेट है। शायद ही सरकार उसको किसी और बैंक के साथ मर्ज करे, तो उसको भी आप एक बार को देख सकते हैं, वो भी कोई बहुत ज़्यादा चला हुआ नहीं है। पर इस थीम पे आप दस रुपये बारह रुपये मत देखिए कि छोटा शेयर ज़्यादा बढ़ेगा, क्वालिटी देखिए। पहले हमने BANK OF MAHARSHTRA बोला था, पर वो ऑलरेडी रिकमेंडेड लेवल से ढाई तीन गुना हो चुका है, वैल्यूएशन स्क्रैच लगते हैं। ऐसे टाइम पे समय पे चले भी नहीं हैं ये बैंक्स, और privatization तो इनका लगभग तय है, होना ही है। कोविड वेव स्टेबलाइज होते ही बहुत जल्दी न्यूज़ आ सकती है, क्योंकि सरकार का इसी फाइनेंशियल ईयर में दो पीएसबीज को जो है प्राइवेट करने की बात उन्होंने की थी, ऑलरेडी एक क्वार्टर लगभग इस फाइनेंशियल ईयर का जा चुका है। और यहाँ पर इस तरह की भी वजह है मार्केट में कि सरकार शायद कुछ बैंक को मर्ज करके फिर प्राइवेट कर दे। हालांकि ये सब र्यूमर्स हैं, कोई भी ऑथेंटिक न्यूज़ नहीं है। पर आप सोचिए कि यहाँ पर जो है मेन बात यह है privatization होना है और हमें एज ए एनालिस्ट ये देखना है कि कहाँ पर वैल्यू है। तो वो वैल्यू BANK OF INDIA और CENTRAL BANK OF INDIA में बहुत ज़्यादा लगती है। इवन BANK OF INDIA आप करेक्शन पे एक्यूमुलेट करते हैं, एक साल रखते हैं तो एक अच्छा रिटर्न यहाँ से आपको देखने को मिल सकता है। और अगर ये प्राइवेटाइज होता है तो एक बहुत बड़ा रिटर्न आपको इस शेयर में देखने को मिल सकता है। अगर प्योरली आपको इस थीम को प्ले करना है तो BANK OF INDIA followed by CENTRAL BANK OF INDIA आप देख सकते हैं। पंजाब एंड सिंध बैंक पर भी आप एक नज़र रखिए। बाकी पूरा जो मूवमेंट है वो न्यूज़ बेस्ड है, न्यूज़ आएगी तो बहुत तेज़ी से चलेगा, पर फिर भी अगर कोई BANK OF INDIA खरीदता है तो यहाँ पर रिस्क रिवॉर्ड उसके फेवर में है और बहुत बड़ी करेक्शन आने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि ऐसा कोई बहुत शार्प रन इस तरह के बैंक्स में आया नहीं है। सारे पी एस बीज के बैलेंस शीट की जो क्वालिटी है वो सेम ही है, लगभग किसी की कम किसी की ज़्यादा। S B I as an exception में छोड़ दूँ तो यहाँ पर आप इस थीम पे जो है अगर फंडामेंटली एक बैट लगाना चाहते हैं तो BANK OF INDIA आपका हो सकता है। सेंट्रल बैंक पर भी आप नज़र रख सकते हैं। IOB और BANK OF MAHARASHTRA ऑलरेडी बहुत चल चुके हैं, वैल्यूएशन स्ट्रेच्ड है, तो वहाँ पर जो है आप पोजीशन को अवॉइड करें। फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी उस वीडियो को लेकर feel free to ask me in the comment section. Is my investment को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। वीडियो पसंद आई है लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।